तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए delhi police constable 2023 29 November first shift का एग्जाम एनालिसिस। काफ़ी सारे प्रश्न जीके जीएस के हमारे पास में आ गए हैं, तो हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। ये प्रश्न ना केवल आपके delhi police बल्कि एसएससी जीडी के एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है और इन सारे प्रश्नों को कंपाइल करके हम एसएससी जीडी की आपकी फ्री में एक टेस्ट सीरीज भी शुरू करने वाले हैं, क्योंकि यही प्रश्न आपके रिपीट होकर के एसएससी जीडी में भी आने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जीके जीएस और करंट अफेयर से शुरुआत करेंगे, फिर आपको मैथ के बारे में बताएंगे, फिर रीजनिंग और उसके बाद में कंप्यूटर के बारे में बताने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या पूछा गया है। तो आज का पहला प्रश्न है, उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे तक भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो आर वेंकटरमन जो हैं वो उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे तक भारत के राष्ट्रपति थे। देखिए आर वेंकटरमन के बारे में आपको कुछ अतिरिक्त जानकारी बता देते हैं। देखिए तो चार बार लोकसभा के लिए चुने गए थे ये, चार बार ये लोकसभा के लिए चुने गए थे आर वेंकटरमन, और केंद्रीय वित्त मंत्री और रक्षा मंत्री के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में उन्हें भारत के सातवें उपराष्ट्रपति जो है बनाया गया था। तो भारत के सातवें उपराष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने काम किया था और ये भारत के आठवें राष्ट्रपति रहे थे। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे तक था। ठीक है, भारत के आठवें राष्ट्रपति रहे थे। ये भी आपको नंबरिंग भी इनको इनकी याद रखनी है, नंबरिंग भी आपसे आगे राष्ट्रपतियों की नंबरिंग आपसे पूछी जा सकती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आपातकाल के दौरान कौन से मौलिक अधिकार समाप्त नहीं होते हैं? तो अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 आपातकाल के दौरान समाप्त नहीं होता है। कौन से संविधान संशोधन में यह कहा गया था? तो चवालीसवें संविधान संशोधन विधेयक जो आपका उन्नीस सौ अठहत्तर है, यह स्पष्ट किया गया कि राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जाएगा। यह चवालीसवां संविधान संशोधन बहुत ही महत्वपूर्ण संविधान संशोधन है और यह आपके delhi police के एग्जाम में अभी पूछा भी जा चुका है। कब हुआ था? उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। बयालीसवें की डेट आपको याद रखनी है, आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था और चवालीसवां आपका उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। ये दोनों प्रश्न कई बार पूछे गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो है वो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम होता है। आइए इसका सूत्र भी आपको बता देते हैं, क्योंकि सूत्र भी आगे पूछा जा सकता है। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र देखिए C A S O four into one by two H T O, ये इसका सूत्र होता है। ये सूत्र भी आपको याद रखना है क्योंकि सूत्र भी अब आगे आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चेन्ना सत्यम किस नृत्य से संबंधित है? तो ये कुचिपुड़ी से संबंधित है। ये प्रश्न कम से कम तीसरी चौथी बार रिपीट हो रहा है। अगर आप हमारा लगातार एग्जाम एनालिसिस देख रहे होंगे तो आप देख रहे होंगे कितने सारे प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। तो ये आपका तीन से चौथी बार जो है प्रश्न रिपीट हुआ। आज कम से कम तीन प्रश्न ऐसे हैं जो हम पहले करा चुके हैं अपने एग्जाम एनालिसिस में, एग्जैक्ट वही प्रश्न यहाँ पर रिपीट हुए हैं जिनमें पहला प्रश्न यही है। इसीलिए आपसे कहते हैं एग्जाम एनालिसिस पूरा देखा कीजिए और जितने भी एग्जाम एनालिसिस हमने कराए हैं वो पूरा आपको एग्जाम एनालिसिस देख करके जाना है। तो कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है। देखिए प्रसिद्ध व्यक्ति वेमपति चिन्ना सत्यम, जिनका जन्म आपका पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, उनतीस जुलाई दो हज़ार बारह तक ये धरती पर रहे थे।
नृत्य जो है कुचिपुड़ी से संबंधित है, वह दुनिया भर में डांस फॉर्म को लोकप्रिय बनाने के लिए जाने जाते हैं। तो कुचिपुड़ी को फेमस करने का श्रेय काफ़ी हद तक चेन्ना सत्यम को जाता है, ठीक है। तो ये कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है। कुचिपुड़ी कहाँ का लोक नृत्य है, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में हुए राष्ट्रमंडल खेलों में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते? ये भी आपका दूसरी बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो कुल 22 गोल्ड जीते। अब जितने प्रश्न ये रिपीट हो रहे हैं ना, ये सारे प्रश्न आपके एसएससी जीडी के लिए महत्वपूर्ण हैं। इन्हीं प्रश्नों को लेकर के हम डेली आपका प्रैक्टिस सेट कराएंगे एसएससी जीडी के लिए, ठीक है। तो जितने भी लोग एसएससी जीडी का एग्जाम देने वाले हैं वो लोग तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी बता दीजिए, ठीक है, कि ये चैनल पर आपको जो है एसएससी जीडी का फ्री प्रैक्टिस सेट शुरू कराया जा रहा है। जल्द ही शुरू करने वाले हैं हम, अगले एक दो दिन में शुरू हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है आज ही इसकी पहली वीडियो आ जाए। अगला है, देखिए, तो कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने पहला स्वर्ण कब जीता? उन्नीस सौ अट्ठावन में। यह प्रश्न भी पूछा गया delhi police में। उसके बाद से भारत ने कॉमनवेल्थ में पदकों की झड़ी लगा दी है। भारत ने कॉमनवेल्थ गेम दो हज़ार बाईस में कुल इकसठ मेडल जीते हैं। कितने? कुल इकसठ मेडल हासिल किए हैं, जिसमें बाईस गोल्ड हैं। कितने गोल्ड हैं? बाईस गोल्ड हैं, सोलह सिल्वर और तेईस ब्रॉन्ज मेडल शामिल रहे हैं। इस शानदार प्रदर्शन के चलते भारत ने चौथा स्थान हासिल किया। दो हज़ार बाईस के कॉमनवेल्थ में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो चौथा स्थान हासिल किया है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, औरंगजेब का शासनकाल क्या था? तो सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात तक औरंगजेब का शासनकाल रहा था। सत्रह सौ सात के बाद में ही जो मुगल सत्ता है वो धीरे-धीरे कमजोर होना शुरू हो गई थी। देखिए औरंगजेब के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। औरंगजेब मुगल वंश का छठा सम्राट था। ये पूछा जा चुका है कौन से क्रम का सम्राट था? छठा सम्राट था, जो बाद में अकबर के बाद सबसे अधिक समय तक शासन करने वाला मुगल शासक बना था, ठीक है। दूसरे नंबर का ऐसा शासक है जिसका शासनकाल सबसे लंबा रहा था। उसका मूल नाम अब्दुल मुजफ्फर मोइनुद्दीन मोहम्मद था, ठीक है। और जो आपका, लेकिन आमतौर पर उसे औरंगजेब या फिर आलमगीर के रूप में जाना जाता है। तो ये भी आपको याद रखना, औरंगजेब भी था और आलमगीर भी, ये दोनों नाम औरंगजेब के ही नाम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, गुरु बिपिन सिंह, ये भी प्रश्न आपका रिपीट हुआ है। गुरु बिपिन सिंह किस नृत्य से संबंधित हैं? तो मणिपुरी लोक नृत्य से संबंधित हैं गुरु बिपिन सिंह, ठीक है। ये भी प्रश्न आपका रिपीट हुआ है। देखिए तो गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी नृत्य निर्देशक, कोरियोग्राफर और प्रशिक्षक थे। उन्नीस सौ छियासठ में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला। इसके अलावा मध्य प्रदेश की सरकार ने उन्हें कालिदास सम्मान से भी सम, जो है सम्मानित किया है। तो गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी लोक नृत्य से संबंधित हैं, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का टर्नओवर जो है आपका, राष्ट्रपति का जो आपका कार्यकाल होता है वो कितना होता है? तो राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है, ठीक है। देखिए कुछ जानकारी राष्ट्रपति के बारे में। तो राष्ट्रपति को भारत के संसद के दोनों सदनों, लोकसभा और राज्यसभा तथा साथ ही राज्य विधायिकाओं, विधानसभाओं के द्वारा जो है निर्वाचित किया जाता है। तो ये पूछा जाता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन में कौन-कौन भाग लेता है? तो संसद के दोनों सदस्य यानी लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य तथा राज्य विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा भी इन्हें जो है वोटिंग की जाती है और ये सारे सदस्य निर्वाचित होते हैं, ठीक है। और ये पाँच वर्ष की अवधि के लिए इनको चुना जाता है राष्ट्रपति के रूप में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न।
चौथी पंचवर्षीय योजना में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो कुल चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण चौथी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। देख कब हुआ था? तो 17 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण के अध्यादेश पर काम शुरू हुआ और 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को आनन फानन में बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस को भी लागू कर दिया गया। बाद में इसी नाम से विधेयक पारित हुआ और यह एक कानून बन गया था। ठीक है, तो कब आपका राष्ट्रीयकरण हुआ चौदह बैंकों का? तो सत्रह जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू और कश्मीर में स्थित है दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान। देखिए तो दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान भारत के जम्मू और कश्मीर, अब ये राज्य तो है नहीं, यूटी हो गया है, ठीक है। तो भारत के जम्मू और कश्मीर राज्य के श्रीनगर जिले में स्थित है, एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह डल झील से पूर्व में श्रीनगर से 22 किलोमीटर दूर 141 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में यह फैला हुआ है। तो दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये आपका जम्मू कश्मीर में है। आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रही तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर देना, लाइक करना भूल गए हैं, देखिए आपने लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए। चलिए, संविधान का भाग दो किससे संबंधित है? तो नागरिकता से संबंधित है संविधान का भाग दो। देखिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए इन सिद्धांतों के आधार पर ही संसद ने भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया। ठीक है, तो भारतीय नागरिकता अधिनियम कौन सा, ये आपको याद रखना है। तो भारतीय नागरिकता अधिनियम है 1955। यही अधिनियम भारतीय नागरिकों की स्थिति को निर्धारित करता है। इस संबंध में उन्नीस सौ छियासी में फिर से संशोधन किया गया तथा इसमें संशोधन करके सरकार दोहरी नागरिकता का प्रावधान कर सकती है। मतलब पहले यह था कि एकल नागरिकता ही रहेगी, वर्तमान में भी एकल नागरिकता ही है, लेकिन ये सरकार को अधिकार है कि वह दोहरी नागरिकता कर सकती है। लेकिन अगर वर्तमान में बात करते हैं तो वर्तमान में एकल नागरिकता का ही सिस्टम भारत में लागू है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, मिन्हास उस सिराज किस वंश के राज्य में रहा करता था? तो मामलूक वंश के राज्य में मिन्हास उस सिराज रहा करता था। देखिए देखिए तो मिन्हास उस सिराज तेरहवीं शताब्दी के फारसी इतिहासकार थे। वह उत्तर भारत में दिल्ली के मामलूक सल्तनत के एक प्रमुख इतिहासकार थे। ठीक है, तो मामलूक वंश का एक इतिहासकार था कौन? मिन्हास उस सिराज। अगला प्रश्न, अकबर के नवरत्नों में संगीतकार कौन था? तो सबको पता है तानसेन जो है वो अकबर के नवरत्नों में एक संगीतकार थे। ठीक है, तो संगीत सम्राट तानसेन अकबर के अनमोल नवरत्नों में से एक थे, अपनी संगीत कला के ये रत्न थे। ठीक है, अब यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा कि तानसेन का वास्तविक नाम क्या है? तो तानसेन का वास्तविक नाम रामतनु पांडे है। यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। तो रामतनु पांडे किसका है? तो तानसेन का वास्तविक नाम है। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला है जाट जाटिन लोक नृत्य किस राज्य का है? तो बिहार और झारखंड, इन दो जगहों पर जाट जाटिन लोक नृत्य किया जाता है। देखिए तो जाट जाटिन मिथिला, इन दोनों को मिलाकर के मिथिला कहते हैं। ठीक है, मिथिला का लोक कला एवं लोक नृत्य है। इसमें दो नाचने की टोली होती है जो नाच गान करके, नोक झोंक करके, मान मनोवल करके सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना करते हैं। ठीक है, तो दाम्पत्य जीवन से संबंधित है यह लोक नृत्य जो कि बिहार और झारखंड में किया जाता है। दोनों को मिलाकर हम मिथिला बोलते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर की ओर चलते हैं। कंप्यूटर में प्रश्न आया था सेंडर और रिसीवर किस जगह पर स्थित होता है? ऑप्शन में था आपका टास्क बार में होता है, ठीक है, टूल बार में होता है, ठीक है, ये सब आपका ऑप्शन में दिया गया था। ठीक है, तो सेंडर और रिसीवर कहाँ पर होता है, ये आपका प्रश्न आया था। अगला देखें, एम एस वर्ड 365 से चार प्रश्न पूछे गए थे। एम एस वर्ड से ही आपका एम एस एक्सेल से आपका दो शॉर्टकट की आई थी, वही दो प्रश्न आपके एम एस एक्सेल से आए थे और एक प्रश्न आपका ईमेल से आया था, दस नंबर का आपका कंप्यूटर आया था। आगे बढ़िए, रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग में आपका मिरर इमेज से दो प्रश्न आए थे, आकृति के तीन प्रश्न, छिपी आकृति के दो प्रश्न थे एम्बेडेड फिगर वाले, नंबर सीरीज के दो प्रश्न थे, अल्फाबेट का भी आपका दो प्रश्न था, कथन निष्कर्ष का एक प्रश्न और डाइस का प्रश्न आया था, अपोजिट नंबर वाला जो है वो डाइस का प्रश्न आया था और एक प्रश्न आपका ट्रायंगल काउंटिंग का आया था, यानी फिगर काउंटिंग से भी आपका एक प्रश्न पूछा गया था। एक प्रश्न सिटिंग अरेंजमेंट का और वेन डायग्राम का एक प्रश्न पूछा था। मैथ की बात कर लेते हैं तो मैथ में टाइम एंड वर्क से एक से दो प्रश्न पूछे हैं, एसआई से एक प्रश्न, सीआई से एक प्रश्न और एक आपका एसआई सीआई का डिफरेंस वाला जो होता है, दो वर्षों का अंतर जो होता है पी आर स्क्वायर पर हंड्रेड स्क्वायर वाला, उस सूत्र पर आधारित एक प्रश्न आया था। चाल और दूरी के दो प्रश्न, एक प्रश्न आपका बॉडमास का, परसेंटेज से एक प्रश्न पूछा गया था, एक प्रश्न आपका एवरेज से और एक दो प्रश्न आपके लगभग एडवांस से पूछे गए थे। इस तरह आपका मैथ का पूरा सिस्टम बना था। ठीक है, तो ये आपका एग्जाम एनालिसिस हो गया। वीडियो पसंद आ गई है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि एसएससी जीडी का प्रैक्टिस सेट आज से ही शुरू होने वाला है। ठीक है, जितने प्रश्न आपके delhi police में आए हैं उन सब का डिटेल में हम आपका एग्जाम एनालिसिस तो कराते ही हैं, अब हम उसका एक प्रैक्टिस सेट बना करके एसएससी जीडी का प्रैक्टिस सेट लेकर के आने वाले हैं। ठीक है, और ये हमारा Telegram ग्रुप है Success Junction Live के नाम से। यहाँ पर हम आपको एसएससी जीडी के लिए फ्री में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें राकेश यादव सर के क्लास नोट्स, नीतू मैम की इंग्लिश की बुक, आदित्य रंजन सर की जो है आपकी फार्मूला बुक, आदित्य पटेल सर की फार्मूला बुक, राकेश यादव सर की फार्मूला बुक, बहुत सारी किताबें आपको पीडीएफ फॉर्म में इस ग्रुप में अवेलेबल है। फ्री में आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और हमारा official Telegram channel success junction के नाम से है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पर आपको ये सारी पीडीएफ अवेलेबल रहेगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं '2nd Shift के एग्जाम एनालिसिस में। वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।